नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे NRK और CSG के बीच जो टीएनपीएल का नेक्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। dream11 team देखेंगे, dream11 का प्रेडिक्शन देखेंगे, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है आपके लिए और कौन से प्लेयर हमें आज के मैच में विन कराने वाले हैं, सब कुछ आपको वीडियो के अंदर मिलेगा। और अगर लास्ट तक रुकते हो तो भाई लास्ट तक मैं आपको ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स भी प्रोवाइड करूंगा, कंडीशन के अकॉर्डिंग किस कंडीशन में किसे कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। लास्ट मैच आपको याद होगा, लास्ट टीएनपीएल के मैच की मैं बात कर रहा हूँ, एसएस के बीच मैच था, एसएस और NRK, NRK का ही लास्ट मैच था। क्लीन स्वीप कर दिया भैया, उसमें क्लीन स्वीप कर दिया। क्यों किया है? लक्ष्य जैन, लक्ष्य जैन को टीम में रखा था भाई, फर्स्ट बॉलिंग आई थी, पता था यार लक्ष्य जैन कमाल के बॉलर है, फर्स्ट बॉलिंग में पूरे पूरे चांसेस हैं कि दो, दो से तीन विकेट ले जा सकते हैं। आपने देखा मैच में बारिश आई, सोलह ओवर का सिर्फ मैच हुआ, लक्ष्य लक्ष्य जैन को केवल दो ओवर्स मिले और दो ओवर्स में ही बंदे ने दो विकेट निकाल दिए। लोगों ने वॉरियर को रखा था, संदीप वॉरियर ने कुछ नहीं किया भाई। मैंने आपको वीडियो में क्लियरली बताया था कि क्यों नहीं रखना है संदीप को। हालांकि संदीप को, संदीप वॉरियर को लोगों ने रखा था, क्यों? क्योंकि ओवरकास्ट कंडीशन थी, हो सकता था शुरुआत में थोड़ी सी स्विंग मिले और संदीप वॉरियर विकेट ले जाए। लेकिन भाई आपको ये भी देखना होता है कि टीएनपीएल के अंदर कौन सा प्लेयर थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर कर रहा है, कौन से प्लेयर का फॉर्म अच्छा है। इसलिए मैंने लक्ष्य जैन को रखा था, दो विकेट निकाले, सत्तर के आसपास पॉइंट्स दिलाए, एक तरफा क्लीन स्वीप कर दिया, पूरा क्लीन स्वीप कर दिया। किसी ने कैप्टन, अगर कैप्टन या वाइस कैप्टन भी चेंज किया होगा तो भी हमने काफ़ी बढ़िया विनिंग्स की है। आज के मैच में भी कुछ ऐसे ही करने वाले हैं। लेकिन क्या सर आप हमेशा ही विनिंग्स करते हो? नहीं भाई, कल जो सुबह वाला मैच था जो यूएसए और नीदरलैंड्स के बीच था, उस मैच में नहीं हुई विनिंग्स भाई, बेकार मैच रहा। क्योंकि मैंने आपसे पहले ही बोल दिया था यार, अगर नीदरलैंड की फर्स्ट बॉलिंग आती है ना तो नीदरलैंड से बॉलर्स चुनना थोड़ा सा टफ होगा, क्योंकि नीदरलैंड के बॉलर्स ने ज़्यादा कुछ नहीं किया अभी तक, टूर्नामेंट भी नहीं किया, ओवरऑल स्टैट्स भी ज़्यादा अच्छे नहीं है, तो किसी भी बॉलर को लेना तुक्का होगा। इसलिए यार मैंने नीदरलैंड्स के बॉलर नहीं लिए। मैंने यूएसए कंपेरेटिवली थोड़ी स्ट्रॉन्ग थी तो यूएसए के बॉलर्स ले लिए, लेकिन यार नीदरलैंड के कुछ बॉलर्स चल गए और कुछ ओपोनेंट्स उनको रख लिया था, तो भाई फिर हम उस मैच में विन नहीं कर पाए। लेकिन ओवरऑल अगर आप पिछले दस मैचेस देखेंगे, छः से सात मैचेस में विन किया है। टीएनपीएल में तो यार एक दो मैचेस ही खराब रहे हैं, जितने भी मैचेस मैंने कवर किए हैं, नौ से दस मैचेस टीएनपीएल के भी कवर कर चुका हूँ और पाँच से छः मैचेस मैंने इसके भी कवर किए वर्ल्ड कप क्वालिफायर के। तो पाँच से छः मैचेस में से एक दो मैचेस खराब इसके हुए और टीएनपीएल में भी एक दो मैचेस खराब हुए। तो ओवरऑल अगर दस पंद्रह मैचेस आप देखोगे तो उसमें से यार लगभग अस्सी परसेंट विनिंग्स हुई है। तो आज के मैच में भी पूरे पूरे चांसेस हैं, कौन सा प्लेयर विन कराएगा सब कुछ आपको वीडियो में मिलेगा। उसके पहले मैं बता देता हूँ, जो भी मेरा नया दोस्त है उसको थोड़ा सा ट्रस्ट नहीं हो रहा होगा तो मैं आपको विनिंग्स बता देता हूँ। उसके बाद आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और चैनल से जुड़ सकते हैं। विमेन मैचेस आ रहे हैं, विमेन मैचेस में आपको रिकॉर्ड पता होगा यार, अगर आप लगातार वीडियोस देखते हैं या मेरे पुराने दोस्त हैं या पहले से आप लगातार वीडियोस, लगातार सपोर्ट आपका बना हुआ है, तो आपको पता होगा वुमेन मैचेस में तगड़ा रिकॉर्ड है। वुमेन मैचेस आ रहे हैं, उसके वीडियोस भी आपको प्रोवाइड होगी। लास्ट मैच की बात करें, आर यादव को कैप्टन किया था, सबका कैप्टन था, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। एस संधू को वाइस कैप्टन किया था, क्यों किया था? फर्स्ट बैटिंग थी, उम्मीद थी कि भाई बैटिंग आ जाएगी, लेकिन सिक्सटीन ओवर में ही मैच कंप्लीट हो गया।
बारिश के चलते तो भाई बैटिंग ही नहीं आ पाई। एक विकेट और गिरता तो संधू बैटिंग करने आते और कुछ रन कर देते, लेकिन उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। फ़र्क किससे पड़ा, कुछ लोगों ने अजितेश को ड्रॉप करके सिर्फ कार्तिक को रखा था, और यहाँ पे अगर हम बात करें लक्ष्य जैन की जगह लोगों ने संदीप वॉरियर को रखा था, तो लक्ष्य लक्ष्य जैन ने हमें विन करा दिया। ज़्यादा पॉइंट से नहीं जीते हैं, बीस पॉइंट से जीते हैं, लेकिन जीतना ज़्यादा मैटर करता है। लक्ष्य जैन किसी भी ओपोनेंट के पास नहीं था, अगर आपने मेरी टीम लगाई होगी, सेम टीम लगाई होगी तो ही आपके पास होगा, ठीक है। बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग में भी काफ़ी बढ़िया रैंक्स आई हैं, आपने देखी है। आ, ये तो थोड़ा सा पहले वाला मैच है, डॉकरेल वाला मैच ही यहाँ पे है, इसमें काफ़ी बढ़िया रैंक्स आई है, तो लगातार मैं आपको जीएल की टिप्स भी प्रोवाइड करता हूँ जिसमें आप बढ़िया विन कर सकते हैं। लेकिन ये विनिंग्स किसकी हो रही है, ये विनिंग्स उसी की हो रही है जो टेलीग्राम चैनल पर कनेक्टेड है, क्योंकि टेलीग्राम पे मिलती है आपको फाइनल टीम जो विनिंग्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। लास्ट मैच आपने देखा होगा भाई सोलह ओवर का, हालांकि शुरुआत में तो पता नहीं था कि मैच सोलह ओवर का होगा, बाद में जाके पता चला कि भाई फर्स्ट इनिंग के बाद सोलह ओवर्स हुए हैं, बारिश हो गई, आधा घंटा खेल खराब हुआ, फिर सोलह ही ओवर पे उसको डिक्लेयर कर दिया गया। तो लास्ट मैच में जो टॉस था उसके अकॉर्डिंग हमने टीम बनाई थी, तो जो टॉस के अकॉर्डिंग जो फाइनल टीम होती है वो टेलीग्राम पे मिलती है, स्मॉल लीग की टीम भी मिलती है, ग्रैंड लीग की टीम भी मिलती है। लास्ट मैच में मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम्स भी देता, लेकिन भाई टॉस के बाद हमें टाइम ही ज़्यादा नहीं मिला क्योंकि बारिश के चलते बहुत ही लेट लाइन अप आउट हुई थी, तो लास्ट मैच में नहीं दी। इस मैच में अगर आपको ग्रैंड लीग की टीम टेलीग्राम पे भी चाहिए तो आप कमेंट में कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम, इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं पे आपको फाइनल टीम मिलती है टॉस के अकॉर्डिंग। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में जाओगे, कोई भी शिकायत है, कुछ बात समझ नहीं आ रही तो उसमें भी फर्स्ट कमेंट आपको CricBrain Telegram नाम से मिलेगा, उस पर टैप करना तो भी आप सीधा टेलीग्राम पे पहुंच सकते हो, ठीक है। आपने ज्वाइन कर लिया होगा। बाकी जो भी मेरा नया दोस्त है लगातार अगर विनिंग्स करना चाहता है, हंड्रेड परसेंट विनिंग्स नहीं करा पाऊंगा भैया, हंड्रेड परसेंट जो भी आपको बोलते हैं हंड्रेड परसेंट विनिंग्स, दस में से दस क्लीन स्वीप, वो भाई हवाबाजी कर रहे हैं, वो झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है ना यार। एक दो मैचेस तो ख़राब होते ही हैं कि आपका प्रेडिक्शन गलत गलत जाता है। हंड्रेड परसेंट मैं भी विनिंग्स नहीं कराऊंगा भाई, लेकिन दस मैच से अगर आप दस मैचेस लगातार खेलते हैं इक्वल इन्वेस्टमेंट के साथ, तो सात से आठ मैचेस ईजिली हम विन करते हैं, ईजिली विन करते हैं। एक दो मैचेस खराब होते हैं, एक दो मैचेस एवरेज रहते हैं, लेकिन छः से सात से आठ मैचेस हम काफ़ी बढ़िया मार्जिन से विनिंग करते हैं, तो अच्छा प्रॉफिट होता है। तो सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी लास्ट तक रुकना, अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा हो, पसंद आ रहा हो तो आप लाइक कर सकते हैं। चलिए सीधा पिच रिपोर्ट पे आ जाते हैं। बाकी यहाँ तक का जो पार्ट था वो मेरे नए दोस्तों के लिए था, जो भी मेरे मुझे पहली बार देख रहा है, जो भी मुझसे पहली बार जुड़ रहा है, उसके लिए वो वाला पार्ट था, क्योंकि आपको मैंने बता दिया लास्ट मैच में हमने क्या किया है। चलिए अब हम आज के मैच के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पिच रिपोर्ट अगर हम देखें तो डिंडीगुल में मैच है, लास्ट थ्री मैचेस देख लो, 140, 126, 124। First inning low score, low score, low score, first inning ज़्यादा विकेट, ज़्यादा विकेट, ज़्यादा विकेट, सेकंड इनिंग चेज आराम से, चेज आराम से, चेज आराम से, और सेकंड इनिंग में कंपेरेटिवली कम विकेट्स, कंपेरेटिवली कम विकेट्स। तो तो आज के मैच में क्या हो सकता है? आज के मैच में भी दोस्तों मैं वही बोलूँगा, फर्स्ट इनिंग में जो भी टीम बैटिंग कर रही है उसके थोड़े से ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे। नो डाउट दोनों ही टीम की बैटिंग स्ट्रॉन्ग है, दोनों टीम काफ़ी बढ़िया कर रही है टूर्नामेंट में, लेकिन फर्स्ट इनिंग में फिर भी चांसेस होते हैं कि डेथ ओवर्स में विकेट्स गिरे। तो फर्स्ट इनिंग में विकेट्स गिरेंगे, सेकंड इनिंग में थोड़े से कम विकेट्स गिरेंगे। पेसर्स ने 16 रन बना, 16 विकेट्स लिए, स्पिनर्स ने 17 विकेट लिए, तो दोनों को कम मत आंकना, जो भी क्वालिटी बॉलर है उसको आप अपनी टीम में रख सकते हैं। पिच रिपोर्ट दोस्तों अगर आप देखोगे तो बैटिंग सरफेस है और स्पिनर्स को थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट है। हालांकि पेसर अगर क्वालिटी वाला है तो वो भी विकेट्स लेते हुए नजर आया, आपने पिछले तीन मैचेस में देखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सीधा पॉसिबल इलेवन के बारे में बात कर लेते हैं, कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है किस साइड से। NRK की पॉसिबल इलेवन आप रीड कर सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ये है। I hope आपको अब तो, तो याद ही हो गया होगा भाई, काफ़ी सारे मैचेस हो चुके हैं। NRK ने भी तीन से चार मैचेस खेल लिए, CSG ने भी खेल लिए। तो ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी अब हम आगे बढ़ते हैं और सीधा प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। पहला प्लेयर श्री निरंजन, श्री निरंजन है ना, यहाँ पे सोलह का एवरेज है, छः विकेट। मैंने भाई एक भी मैचेस में नहीं रखा, मैंने एक भी मैच में नहीं रखा है। क्यों नहीं रखा है? ऑलराउंडर सेक्शन में पहली बात तो दे के रखे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आप सोचते हैं कि यार बॉलिंग भी करेंगे, तीनों मैचेस में बॉलिंग नहीं की, तीनों मैचेस में बॉलिंग नहीं की है। और दूसरी बात, सोलह का एवरेज, सोलह के एवरेज वाले प्लेयर को हम ट्राई नहीं करेंगे। तीसरी बात, केवल चौदह मैचेस, एक्सपीरियंस भी नहीं है। चौथी बात बता दूं, इन एक्सपीरियंस प्लेयर जो कि ओपनर हो उसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि विकेट गिर जाए, इसलिए श्री निरंजन को मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है। आज के मैच में भी मैं बिल्कुल ट्राई नहीं करूंगा। अगर मेरे पास कोई भी चॉइस नहीं है, अगर मेरे को एक स्पॉट फिल करना है, मेरे पास बॉलर नहीं बचा है कंडीशन के अकॉर्डिंग, या बैट्समैन मुझे कम रखना है, तो फिर मैं श्री निरंजन को रख सकता हूँ। फिलहाल मेरी टीम में बिल्कुल भी नहीं है, बॉलिंग नहीं कर रहे हैं लोग, ऑलराउंडर समझ के ले लेते हैं। अरुण कार्तिक के बारे में बात करें, सैंतीस का एवरेज है, टूर्नामेंट की शुरुआत में चालीस का एवरेज था। पिछले तीन मैचेस बुरी तरीके से फेल, बुरी तरीके से फेल, और अब तो यार लोगों ने लेना भी बंद कर दिया। लास्ट मैच में काफ़ी सारे लोगों ने इनको लिया था, मैंने गुरुस्वामी को लिया था, कार्तिक को भी लिया था, लेकिन गुरुस्वामी को भी लिया था, और लोगों ने सात्विक को लिया था। सात्विक ने भी कुछ नहीं किया, कार्तिक ने भी कुछ नहीं किया, लेकिन गुरुस्वामी लास्ट मैच में भी बढ़िया कर गए। गुरुस्वामी की बात करें, कार्तिक का क्या करना है भाई, अगर एकदम ही डिफरेंट करना है, एकदम रिस्क लेना है तो रख लो टीम में, मेरी टीम में फिलहाल नहीं है। बाकी कंडीशन के अकॉर्डिंग मैं जा सकता हूँ, चेजिंग में ले लूंगा, फर्स्ट बैटिंग में नहीं लूंगा। ओपनर्स पे चांसेस रहते हैं कि फर्स्ट बैटिंग में जल्दी आउट हो जाए। गुरुस्वामी की बात करें, पचपन का एवरेज और टूर्नामेंट बहुत ही कमाल का जा रहा है, बहुत कमाल का जा रहा है। लास्ट मैच में कुछ लोगों ने मिस कर दिया था क्योंकि उसके पहले वाले मैच में आपने देखा होगा बैटिंग ऑर्डर से छेड़छाड़ हुई थी, लेकिन आज के मैच में फिर से फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आएंगे। बढ़िया बैट्समैन है, तेरह का, तेरह मैचेस का एक्सपीरियंस है, लेकिन अच्छा कर रहे हैं, टूर्नामेंट अच्छा जा रहा है, तो आप अननेसेसरीली ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना चाहेंगे। ईश्वरन की बात करें, बारह का एवरेज, एक्सपीरियंस भी नहीं है, बिल्कुल मैं ट्राई नहीं करूंगा। सोनू यादव बढ़िया प्लेयर, आप देख सकते हैं बयालीस मैचेस में अड़तालीस विकेट, सोलह का एवरेज, हर मैच में बॉलिंग भी मिल रही है और लगभग हर मैच में बैटिंग भी आ जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टूर्नामेंट काफ़ी बढ़िया जा रहा है, अच्छा कर रहे हैं, तो आप अपनी टीम में रख सकते हैं। और वाइस कैप्टन अगर करना है तो कर सकते हो, कैप्टन तो मैं नहीं जाऊँगा, कैप्टन भाई दूसरे प्लेयर के साथ जाऊँगा जो थोड़ा और बेहतर बैट्समैन है, ठीक है। यहाँ पे अब हम आगे बढ़ते हैं, सुगेंद्र धीरन के बारे में बात करें, एवरेज नहीं है तो बात नहीं करेंगे भाई, प्लेयर ने ज़्यादा कुछ इंप्रेस किया नहीं है। सूर्य, सूर्य प्रकाश, सूर्या रक्ष, सूर्या रक्ष के बारे में बात करें, इक्कीस का एवरेज, लास्ट मैच में सूर्य प्रकाश है दोस्तों, ये लास्ट मैच में तैंतीस रन बनाए और टीम को जिता भी दिया, टीम को जिता भी दिया है। तो आज के मैच में क्या करना है, फर्स्ट बैटिंग में मैं ले लूँगा क्योंकि बैटिंग ऑर्डर तो बहुत ज़्यादा नीचे था, लेकिन फिर भी आए और बड़े शॉट्स लगा के टीम को जिता दिया। फर्स्ट बैट में रखूँगा, सेकंड बैट में रिस्की होंगे, नहीं रखेंगे। लक्ष्य जैन के बारे में बात करें, चार मैचेस चार विकेट और लास्ट मैच में हमारी जीत की वजह भैया किसी ने ट्राई नहीं किया था, मुझे पता था भाई लक्ष्य जैन कमाल का प्लेयर है और कुछ ना कुछ विकेट्स तो ज़रूर हमें लेके देगा, और यही हमारी डिफरेंट थी, इन्होंने ही हमें विन कराया। दो विकेट ले दिए, चार मैचेस सिर्फ खेले, एक्सपीरियंस तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आपने बॉलिंग देखी होगी तो कमाल की बॉलिंग भाई, चार मैचेस में चार विकेट निकाले तो ठीक प्लेयर है। लास्ट मैच में दो विकेट भी निकाल दिए, फर्स्ट बॉल में रख सकते हो। पोया मोजी पच्चीस मैचेस में बत्तीस विकेट, लास्ट के दो मैचेस खराब, आज के मैच में थोड़ा सा इग्नोर होंगे, थोड़ा सा इग्नोर होंगे। तो आपको क्या करना है, फर्स्ट बॉल में मिस तो किसी भी कंडीशन में नहीं रखना है, दोनों में दोनों कंडीशन में आप रख सकते हैं। फर्स्ट बॉल में डिफरेंट वाइस कैप्टन ढूंढ रहे हो तो कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क जरूर होगा क्योंकि लास्ट मैच में शायद फर्स्ट बॉलिंग में ही इनको विकेट नहीं मिला है। लास्ट अगर आगे देखें, हरीश चौबीस विकेट, चौबीस मैचेस में पच्चीस विकेट, एक आधा विकेट निकाल लेते हैं हर मैच में, डेथ ओवर्स डालते हैं, तो आज के मैच में भी ठीक कर सकते हैं, बाकी बैटिंग भी आपको करके देंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अब हम बात करें, सॉरी बैटिंग नहीं करते दोस्तों, सिर्फ बॉलिंग करते हैं। लास्ट मैच में एक विकेट निकाला है, सिर्फ एक ही मैच खिलाया है। और अगर आपने टीम देखी होगी ना टेलीग्राम पे, तो मैंने आपको बता दिया था, क्या मैंने आपको बता दिया था कि भाई आ, कमाल का प्लेयर है, आप रख सकते हो। और, और ड्रीम इलेवन की टीम में मैंने रखा था, पांच बॉलर्स को रखा था, हरीश भी मेरी टीम में थे, ठीक है। संदीप वॉरियर की बात करें, टूर्नामेंट नहीं जा रहा है अच्छा, और भैया हर बॉलर को विकेट मिले हैं, एच हरीश हरीश को तक विकेट मिल गए, पहला मैच खेल रहे थे लास्ट, लेकिन इनको विकेट नहीं मिला है। तो डिफरेंट करना है तो ग्रैंड लीग में रख सकते हो, स्मॉल लीग में मैं फिर से नहीं रखना चाहूँगा क्योंकि भाई आप में हम दम नहीं दिख रही है यार, बॉलिंग में ज़्यादा दम नहीं दिख रही है, पिटाई अलग हो रही है, तो फिर हम ट्राई नहीं करेंगे। अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हो अपने रिस्क पे, मेरी टीम में फिलहाल नहीं है। बाकी किसी को मौका मिल नहीं रहा है। प्रशांत पहला मैच अच्छा था, एक्सपीरियंस अच्छा है, लेकिन उसके बाद सुपर फ्लॉप हो रहा है, सुपर फ्लॉप हो रहा है। आज के मैच में मेरे हिसाब से तो कुछ ना कुछ करेंगे भाई, दो से ऊपर विकेट ले जा सकते हैं, खासकर अगर फर्स्ट बॉलिंग आती है तो दो से तीन विकेट भी ले जा सकते हैं। प्लेयर का कमबैक होता है, ऐसा नहीं है कि एक्सपीरियंस नहीं है, एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन टूर्नामेंट की शुरुआत के बाद ज़्यादा कुछ खास नहीं किया है। तो आज के मैच में मुझे लग रहा है प्रशांत से कुछ ना कुछ उम्मीद की जा सकती है, कुछ ना कुछ तो करके देंगे, ठीक है। अब हम सेकंड टीम के बारे में बात करते हैं और यहाँ की पॉसिबल इलेवन देख सकते हो, रीड कर ही सकते हो। C S K, C S G, C S G काफ़ी बढ़िया टीम है, बैटिंग बॉलिंग दोनों स्ट्रॉन्ग है। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, ज़्यादा कुछ चेंजेस करेंगी नहीं क्योंकि भाई आप विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ खेल रहे हो। हालांकि लास्ट मैच यार जीत नहीं पाई है, लास्ट मैच जीत नहीं पाई है। बाबा अपराजित काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे थे, लेकिन फिर भी डीडी सिर्फ शायद एक रन से जीत गई थी, डीडी से इनका मैच था जहां तक मुझे याद आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों बात करें संतोष शिव, सत्रह का एवरेज कुछ नहीं किया और सत्रह का एवरेज है, कुछ किया नहीं है, तो स्मॉल लीग में हमें ट्राई नहीं करना है। जिस भी प्लेयर के बारे में मैं ये बोलता हूँ जिसका एवरेज कम है वो स्मॉल लीग का प्लेयर नहीं होता है, क्योंकि स्मॉल लीग में हम जाते हैं किसके नंबर्स बेहतर हैं और कौन आज के मैच में अच्छा कर सकता है। बाकी ग्रैंड लीग में यार, ग्रैंड लीग में हल्का सा रिस्क लेना पड़ता है आपको, सत्रह पंद्रह एवरेज वाला भी एक आध प्लेयर फोड़ के दे सकता है कभी कभी, तो ग्रैंड लीग में आप रख सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं रखना है। जगदीशन की बात करें, चालीस का एवरेज, कमाल का प्लेयर, लास्ट मैच में डिफरेंट प्लेयर में बताया था, लो सिलेक्शन प्लेयर में, कम बैक कर दिया, सैंतीस रन बना दिए और ठीक ठाक पॉइंट दिलाए थे, साठ के आसपास पॉइंट दिलाए थे। तो आज के मैच में क्या करना है, तीन से चार विकेट कीपर आज के मैच में दे के रखें। तो जगदीशन यार चालीस का एवरेज है और इंटरनेशनल प्लेयर है, आईपीएल भी खेलते हैं, तो आप भरोसेमंद के थो, साथ थोड़ा सा ज़्यादा जाओ तो ज़्यादा बढ़िया है। तो जगदीशन टीम में रहेंगे और गुरु स्वामी को टीम में रख सकते हो। कार्तिक का मुश्किल हो रहा है आज के मैच में टीम में रखना। बाकी प्रदोष पॉल के बारे में बात करें, अठारह का एवरेज है, एवरेज भी बेहतर नहीं है। और आपने देखा भाई आ, कई बार सब्सटीट्यूट में डाल देते हैं, कई बार लाते हैं, कई बार नहीं लाते हैं। टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी हुई थी, ओपनिंग भी कर रहे थे, लेकिन अब तो ओपनिंग भी नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम ट्राई नहीं करेंगे। मैं ट्राई नहीं करना चाह रहा हूँ। बाकी ग्रैंड लीग में आपको रखना है तो आप रख सकते हो। वैसे भी चौथे विकेट कीपर ये है, चौथे विकेट कीपर ये हैं, तो यार चार तो हम वैसे भी नहीं ले सकते, तीन भी हम नहीं लेंगे, हम दो के साथ जाएंगे या तो सिर्फ एक ही रखेंगे कंडीशन के अकॉर्डिंग। बाबा अपराजित के बारे में बात करें, बहुत ही कमाल का प्लेयर। टूर्नामेंट की शुरुआत में चवालीस का एवरेज था, तीन चार मैचेस हो गए, छियालीस का एवरेज हो गया, और ही बेहतर बैट्समैन बनते जा रहे हैं। इकतीस विकेट निकाले हैं, विकेट्स भी निकाल रहे हैं और साथ ही साथ रन्स भी कर रहे हैं। लास्ट मैच चौहत्तर रन बनाए, एक विकेट निकाला, उसके पहले बारह रन, उसके पहले फोर्टी सिक्स। तो हर मैच में कुछ ना कुछ है। बॉलिंग ज़्यादा प्रेफर नहीं करते हैं क्योंकि टीम में भाई सात से आठ बॉलर्स भरे पड़े हैं और सात से आठ बॉलर्स हैं तो आप अपने को उतना ज़्यादा बॉलिंग नहीं देंगे। एक दो ओवर ही डालने आते हैं और कई बार एक आध विकेट ले जाते हैं। लास्ट मैच में एक ओवर में एक विकेट ले दिया। तो बॉलिंग से बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करना क्योंकि जितनी कम बॉलें डालेंगे उतने थोड़े से चांसेस कम है कि उतने कम विकेट्स मिलेंगे। मान लीजिए फर्स्ट ओवर डाला, विकेट नहीं मिला और आप सोच रहे हैं कि चलो आगे तीन ओवर बचे, तीन डाले ही नहीं, तो यार थोड़ा सा दिक्कत है। इसलिए बॉलिंग से ज़्यादा बेहतर चॉइस मत समझना, करते नहीं है, बॉलिंग अच्छी है। बाकी बैटिंग से थोड़ा आप बढ़िया समझ सकते हैं। तो कैप्टन की बेस्ट चॉइस होने वाले हैं बाबा अपराजित एक बार फिर से, ठीक है। संजय यादव के बारे में बात करें, सैंतालीस मैचेस, इक्कीस विकेट, चौंतीस का एवरेज, और यार प्लेयर अच्छा है, <clears throat> चौंतीस का एवरेज अच्छा होता है, विकेट्स भी निकालें, लेकिन कभी बॉलिंग मिलती है, कभी बॉलिंग नहीं मिलती है, बैटिंग उतनी अच्छी चल नहीं रही है। तो आज क्या करना है, टीम में रख लो, डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो कर सकते हो, अदरवाइज स्मॉल लीग टीम में बस रख लो, वैसे भी बैटिंग सेक्शन में ज़्यादा चॉइसेस नहीं है, ठीक है। शशिदेव के बारे में बात करें, ट्राई नहीं करेंगे, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, प्लेयर ठीक ठाक है, ग्रैंड लीग वाला प्लेयर है, ग्रैंड लीग में कुछ करके दे देगा। हरीश कुमार के बारे में बात करें, उन्नीस का एवरेज, विकेट्स बहुत ज़्यादा है, विकेट्स बहुत ज़्यादा है, इस प्लेयर को इग्नोर मत करना, काफ़ी सारे लोग इग्नोर कर देते हैं। डेथ ओवर्स डालते हैं और डेथ ओवर्स में चांसेस होते हैं कि कुछ ना कुछ विकेट्स लेके जाएं। लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाल दिया और रन्स भी कुछ ना कुछ कर ही जाते हैं। रोहित के बारे में बात करें, इकतीस मैचेस में अट्ठाईस विकेट, इक्कीस का एवरेज, इनके भी परफॉर्मेंस लगभग हर मैच में हमें देखने को मिल रही है। तो फर्स्ट बॉल अगर आती है तो आप रोहित को रख लेना, लास्ट मैच में दो विकेट भी निकाल दिए, थोड़ा एक्सपीरियंस भी है, ठीक ठाक एक्सपीरियंस है, इकतीस मैचेस खेले हुए हैं, तो फर्स्ट बॉलिंग में आप रख सकते हैं, अदरवाइज फिर आप सामने वाली टीम के बॉलर रखें। राहिल शाह बेहतरीन बॉलर, तिरपन मैचेस में इकसठ विकेट, हर मैच में दो से तीन विकेट आराम से लेते हुए जा रहे हैं और साथ ही साथ पंद्रह के बाद भी एक आध ओवर डालते हैं, फिफ्टीन ओवर के बाद एक आध ओवर डालते हैं, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है वहाँ विकेट्स मिल जाएँ। तो डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन में से किसी को रखना है तो राहिल शाह को रख सकते हो।
सिलम्बरासन अड़तीस मैचेस चवालीस विकेट, सबसे ज़्यादा इग्नोर प्लेयर। यार कुछ नाम्स तो मुझे ऐसे याद हो गए जो हमें विन कराते हैं, जिनके बारे में पता नहीं लोग क्यों इग्नोर उनको करे जाते हैं। यार थोड़ा सा बैक किया करो, अगर क्वालिटी का प्लेयर है ना उसको बैक किया करो। लास्ट मैच में सिलम्बरासन को हमने बैक किया, भाई एक विकेट निकाल दिया, एक ही विकेट निकाला, लेकिन फिर भी भाई बेहतर पॉइंट्स दिलाए, किसी की टीम में नहीं थे। उसके पहले सिद्धार्थ को एक मैच में बैक किया था, लास्ट मैच में लक्ष्य जैन को बैक किया। यार जो क्वालिटी का बॉलर उसको बैक किया करो, तभी जाके आप विन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलम्बरासन टूर्नामेंट ज़्यादा खास नहीं है, एक विकेट लास्ट मैच में निकाला है, आज के मैच में हो सकता है दो से तीन विकेट भी ले जाए, ठीक है। भास्कर के बारे में बात करें, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं, टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी हुई थी, एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, टीम ज़्यादा बॉलिंग दे भी नहीं है। मैं देखा लास्ट मैच में दस ओवर के बाद आए, विकेट नहीं मिला, एक दो ओवर ही डाले, तो भास्कर भी टीम में नहीं है, रॉकी भास्कर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी किसी को मौका मिल नहीं रहा है, मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं जीएल कैप्टन के बारे में। जीएल कैप्टन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लेना। कॉमन जीएल कैप्टन है बाबा अपराजित और सोनू यादव, ठीक है। आपको ज़्यादातर टीम्स में यही देखने को मिलेंगे। और अगर आ, मौके की भी बात करें तो दोनों के पास बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका है। बाबा अपराजित थोड़े ज़्यादा बेहतर बैट्समैन है, सोनू यादव की बात करें थोड़े ज़्यादा बेहतर बॉलर है, तो दोनों के पास पूरा मौका है। नॉर्मल मैच हुआ तो दोनों में से कोई आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनते हुए नजर आएगा, या दोनों को भी कर सकते हो। बाकी डिफरेंट जीएल कैप्टन देखें, राहिल शाह दो से तीन विकेट हर मैच में, हर मैच में हो सकता है आज के मैच में थोड़ी डाउन परफॉर्मेंस आए, लेकिन अगर लगातार अच्छा कोई प्लेयर कर रहा है, पूरे चार ओवर्स डालता है, स्पिनर है, तो हमेशा उस पर प्रोबेबिलिटी रहती है दो से तीन विकेट ले जाने की। राहिल शाह हो सकते हैं, संजय यादव अभी तक कुछ नहीं किया है, आज कर सकते हैं। हरीश कुमार डेथ ओवर्स डालेंगे, साथ ही साथ बैटिंग भी करेंगे, तो हरीश कुमार भी एक अच्छी चॉइस है। ये डिफरेंट जीएल कैप्टन को भी आपको कुछ टीम्स में ट्राई कर लेना है। बाकी दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर। लास्ट मैच जगदीशन फोड़ दिया, सिलम्बरासन फोड़ दिया, उसके अलावा जो भी एक और प्लेयर मैंने आपको बताया था, पेरिया स्वामी बताया था एक मैच में उन्होंने फोड़ दिया, एक मैच में भुवनेश्वरन बताया था उन्होंने फोड़ दिया। तो जो भी इस सेक्शन में मैं कवर कर रहा हूँ वो कमाल के प्लेयर हो रहे हैं और वो आपको विन कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं। लास्ट मैच में भी जो प्लेयर्स दिए थे, मैं खुद भी एक प्लेयर के साथ जाता हूँ, रिस्क जरूर रहता है क्योंकि आप देखोगे बीस परसेंट से ज़्यादा लोग नहीं लेते इन प्लेयर्स को, लेकिन वही आपकी विनिंग की वजह बनता है। अगर आप सिलेक्शन परसेंटेज के अकॉर्डिंग टीम बना लोगे तो सारे क्लैशेस हो क्लैशेस हो जाएंगे, सब सेम ही टीम के साथ उतरेंगे। लेकिन अगर आपको विन करना है और थोड़ा सा डिफरेंट अगर करना है तो फिर आप इस सेक्शन पे जा सकते हैं, ठीक है। अरुण कार्तिक बढ़िया प्लेयर, पिछले तीन मैचेस में डबल जीरो, दो जीरो बनाए और एक मैच में चार रन बनाए, अठारह परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज, एटीन परसेंट। आज के मैच में हो सकता है अरुण कार्तिक थोड़ा सा अच्छा करे और थर्टी फोर्टी रन भी करके दे। तो स्मॉल लीग में तो मैं भाई बिल्कुल नहीं बोलूँगा ट्राई करने का, ग्रैंड लीग में आप रख सकते हो, ग्रैंड लीग में रख सकते हो। स्मॉल लीग में थोड़ा ज़्यादा बड़ा रिस्क हो जाएगा, हमारे पास दो विकेट कीपर ऑलरेडी है, तो या तो फिर आप जगदीशन को ड्रॉप करना पड़ेगा जो कि रिस्क है, चालीस का एवरेज, बंदा इंटरनेशनल प्लेयर, गुरुस्वामी का अच्छा फॉर्म चल रहा है, दोनों के साथ ही जाएंगे। अरुण कार्तिक के साथ जाना तो अपने रिस्क पे जाओ, बाकी ग्रैंड लीग में आप रख सकते हैं। लक्ष्य जैन लास्ट मैच दो विकेट इग्नोर हमें जिता दिया, आज के मैच में भी पूरे चांसेस हैं। सिलम्बरासन, सिलम्बरासन फिर से मैं रखूंगा लो सिलेक्शन में, चालीस परसेंट के आसपास लोग ले रहे हैं और इतना ही रहेगा लगभग, ज़्यादा लोग नहीं लेते सिलम्बरासन, क्योंकि आपने नंबर्स देखे भाई, नंबर्स काफ़ी बेहतर है, अड़तीस मैचेस में चवालीस विकेट निकालें, आज के मैच में फिर से अच्छा कर सकते हैं। चलिए ये हमने प्लेयर्स के बारे में बात कर ली। बाकी अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ हमने क्या ग्रैंड लीग की टीम्स क्रिएट की और किस टीम के साथ हम स्मॉल लीग में जा रहे हैं। उसके पहले जो भी मेरा दोस्त पहली बार वीडियो देख रहा है वीडियो को लाइक कर सकता है, और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई सब्सक्राइब कर सकते हो। आपका सपोर्ट लगातार बना रहेगा, लगातार हमारी विनिंग्स होगी और वुमेन मैचेस भी जल्दी कवर कवर होंगे। ठीक है, चलिए अब हम देख लेते हैं टीम। चलिए दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे, उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल का पार्ट नहीं बने तो आप पार्ट बन सकते हैं, क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलती है जो पूरे ग्यारह प्लेयर्स के साथ मिलती है। भाई साहब यहाँ पे आप देख ही सकते हो, ज़्यादा बड़ा चैनल नहीं है लेकिन यार विनिंग्स बड़ी है, विनिंग्स बड़ी है। आप लगातार अगर खेलोगे ना दस मैचेस और कमेंट सेक्शन रीड करना, आपको मोस्टली कमेंट यही दिखेंगे कि सर काफ़ी लगातार बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है, लास्ट मैच में इतना विन किया, लास्ट मैच में इतना विन किया है। कुछ मैचेस खराब भी जाते हैं भाई, हर मैच में तो हम विन नहीं कर सकते, लेकिन अगर दस मैचेस का हमारा एवरेज देखोगे, छः से सात मैचेस में क्लीन स्वीप, एक से दो मैचेस में बुरा लॉस, पूरा लॉस, एक से दो मैचेस एवरेज, तो ऐसा हमारा रिजल्ट रहता है। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट होता है। आई होप आपने ज्वाइन कर लिया होगा। लास्ट मैच भी आप देख सकते हो, लास्ट मैच में भी काफ़ी तगड़ी विनिंग्स हुई है। टीम भी मैं आपको बता देता हूँ, ये टीम थी जो आपने शुरुआत में भी मैंने आपको बता दी थी। तो लास्ट मैच में अच्छी विनिंग्स हुई है। और साथ ही साथ यार मेरा स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट कहाँ होता है, मेरा स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट होता है कुबेरा के अंदर। काफ़ी सारे लोग परेशान रहते हैं सर कॉन्टेस्ट फुल नहीं फिल नहीं होते हैं, किसी किसी ऐप में कॉन्टेस्ट फिल नहीं होते हैं, किसी में क्लैशेस हो जाते हैं, किसी में नेटवर्क इशू आ जाता है, किसी में कॉन्टेस्ट कैंसिल हो जाते हैं। तो भाई ये सारे इशू अगर आपको सॉल्व करना है तो आप कुबेरा में खेल सकते हो। लगातार एक डेढ़ साल से भाई खेल रहा हूँ, कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, ना ही आपको टॉस के बाद या प्लेइंग इलेवन आउट होने के बाद सर्वर इशू आता है कभी, और ना ही विड्रॉल प्रॉब्लम। भाई विड्रॉल प्रॉब्लम काफ़ी सारे ऐप्स की प्रॉब्लम है, आप जब विड्रॉल लेते हो तो भाई पैसे ही नहीं आते हैं, लेकिन यहाँ पर आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है भाई, इंस्टेंट विड्रॉल हो जाता है। तो आप कुबेरा पर खेल सकते हैं। मैं तो कुबेरा में स्मॉल लीग खेलता हूँ, बाकी ग्रैंड लीग के लिए ड्रीम इलेवन बेस्ट है, तो भाई वहीं पर खेलेंगे जहाँ पर बड़ी लीग होगी। स्मॉल लीग में आप कुबेरा में भी खेल सकते हैं, और यहाँ पे कॉम्पिटिशन कम है क्योंकि तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेना कंपलसरी होते हैं, और वहीं पर हम दोस्तों विन कर जाते हैं। ठीक है, तो आई होप आपने कुबेरा भी डाउनलोड कर लिया होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उससे डाउनलोड करोगे तो हंड्रेड रुपीज़ आपको साइन अप बोनस भी मिलेगा और विनिंग्स काफ़ी तगड़ी होगी, आप मेरी विनिंग्स देख ही रहे हैं। ठीक है, चलो आपने टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लिया होगा। अब सीधा मैं टीम्स पे आ जाता हूँ, किस टीम को हमें किस कंडीशन में रखना है और कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों अब हम बात करते हैं क्या आ, सबसे पहले मैं स्मॉल लीग के बारे में आपको बता देता हूँ। स्मॉल लीग में क्या करना है। स्मॉल लीग में जगदीशन टीम है, अजितेश टीम है, दोनों ही टीम है, ऑब्वियसली चॉइस है, और डिफरेंट करना है तो कार्तिक हमारे पास ऑप्शन है और रंजन पॉल हमारे पास ऑप्शन है। रंजन पॉल तो भाई बिल्कुल भी बेहतर चॉइस नहीं है, मैंने एवरेज भी आपको दिखाया और पिछले कुछ मैचेस में टीम ने ओपनिंग भी नहीं कराई, सब्सटीट्यूट में कई बार डाल दिया, कई बार आए कई बार नहीं आए। ठीक है, बाकी कार्तिक यार एक डिफरेंट चॉइस है, कार्तिक डिफरेंट चॉइस है और कार्तिक आज विन कराने वाली चॉइस है।
आज कार्तिक जितवाने वाली चॉइस है, तो अगर आपको रखना है, बहुत बड़ा रिस्क लेना है तो आप कार्तिक को रख सकते हो, लेकिन फिर आप अगर कार्तिक को रखते हो तो एक ऑलराउंडर आपको कम करना पड़ेगा अगर आप तीन विकेट कीपर के साथ जा रहे हैं। मैं फिलहाल नहीं जा रहा हूँ कार्तिक के साथ, मुझे उम्मीद थोड़ी ज़्यादा कार्तिक से है, लेकिन मैं फिर भी स्मॉल लीग में नहीं रखूँगा, बाकी ग्रैंड लीग की ज़्यादा से ज़्यादा टीम में ट्राई करूँगा। ठीक है, बैटिंग सेक्शन से बात करें, एस यादव हमारी टीम में डेफिनेटली होंगे, एक ही बेहतर चॉइस है। बाकी क्या चॉइस बन रही है, सूर्य प्रकाश को रख सकते हो, लास्ट मैच में बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे हुआ है इसलिए मैं प्रेफर नहीं कर रहा हूँ स्मॉल लीग में। बाकी और अगर किसी ऐप में खेल रहे हो तो तीन बैट्समैन लेना पड़ेगा, कुबेरा में भाई स्मॉल लीग में तीन बैट्समैन तो लेना पड़ेगा, वहाँ पर मैं सूर्य प्रकाश के साथ चला जाऊँगा। और साथ ही साथ राजगोपाल खेलते हैं तो उनको ले सकते हो, या फिर आप अरुण कुमार को ले सकते हो, एटलीस्ट बैटिंग का पूरा मौका रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे सोनू यादव फिलहाल टीम में है, संजय यादव, सोनू यादव यहाँ पे। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, अपरिचित टीम में रहेंगे, सोनू यादव टीम में रहेंगे, एच एस कुमार, तीनों चॉइस हैं, तीनों टीम में रहेंगे। ये देख लो भाई, निरंजन का सिलेक्शन परसेंटेज कम हुआ है, मैंने एक भी मैच में ट्राई नहीं किया है, और आप देख रहे हो लगभग पचास परसेंट के आसपास, छत्तीस परसेंट लोगों ने लास्ट मैच में लिया था, उसके पहले पचास परसेंट लिया था। मैं अपनी टीम में बिल्कुल नहीं रखूंगा। बाकी बॉलिंग सेक्शन से बात करें, थोड़ी ज़्यादा बेहतर चॉइस है, ज़्यादा बॉलर्स के साथ में जाऊँगा। राहिल शाह से लंबा पचास परसेंट के आसपास लोगों ने लिया है। प्रशांत को भी आज के मैच में सिलेक्शन परसेंटेज कम हुआ है, तीन मैचेस फेल हो गए, आज के मैच में चलने के चांसेस है। बाकी पोया मोजी मेरी टीम में और लक्ष्य जैन मेरी टीम में। कोई क्या कोई दूसरी चॉइस है, हरीश भी एक चॉइस बन रहे हैं, अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हो फर्स्ट बॉल में। फिलहाल तो मैं लक्ष्य जैन के साथ जा रहा हूँ। और इस तरीके की कुछ स्मॉल लीग टीम हो रही है। कैप्टन हमारे हैं अपरजित, वाइस कैप्टन हमारे हैं सोनू यादव। ये बेहतर चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग में, आप इन्हीं के साथ जाएँ तो ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, स्मॉल लीग की टीम आए, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम ग्रैंड लीग की टीम्स देख लेते हैं, किन बॉलर्स और किन कैप्टन वाइस कैप्टन को हमें रखना है। पहली टीम आप देखोगे अपरजित के साथ राहिल शाह को वाइस कैप्टन रख दिया है, तीनों विकेट कीपर ले लिए हैं, कार्तिक को भी मैंने इस टीम में ले लिया है। लेकिन यार आप जब देखते हो तीन विकेट कीपर टीम्स में आपके पास होते हैं ना, तो एक या दो तो डेफिनेटली फेल होते हैं, दो चल जाते हैं, एक डेफिनेटली फेल होता है। तो आज के मैच में कौन सा वो फेल हो सकता है ये कहना थोड़ा सा टफ है, ये थो, थोड़ा सा कहना टफ है। मेरे अकॉर्डिंग यार जगदीशन वो नाम हो सकता है आज के मैच में, हो सकता है फेल हो जाए, लेकिन फिर भी हम स्मॉल लीग में मिस नहीं करना चाहेंगे क्योंकि इंटरनेशनल प्लेयर है। बाकी जगदीशन का अगर आपने देखा होगा सीज़न उतना बेहतर नहीं जा रहा है, सीज़न उतना बेहतर नहीं जा रहा है, एक दो मैचेस अच्छे गए। और कार्तिक का तो बिल्कुल भी बेहतर नहीं जा रहा है, बेहतर नहीं जा रहा है, अगर बिल्कुल भी बेहतर नहीं जा रहा है, लास्ट मैच में बेकार रहा है तो नेक्स्ट मैच में चांसेस होते हैं, लेकिन आपने लास्ट मैच में अच्छा कर दिया, सीजन का फॉर्म अच्छा नहीं है, तो फिर चांसेस है कि आप फेल हो जाओ। तो तीनों में से मुझे लग रहा है आज के मैच में जगदीशन थोड़े से कम पॉइंट्स दिलाएंगे। दो को रखना है तो रिस्क लेना है तो कार्तिक और अजीतेश के साथ जा सकते हो। बाकी प्लेयर्स आप देख ही सकते हैं, राहिल शाह को वाइस कैप्टन कर दिया है। नेक्स्ट टीम आप देखेंगे अपरजित के साथ एच एस कुमार को वाइस कैप्टन करके रखा है इस टीम में। अगर फर्स्ट बॉलिंग सीएसजी करती है तो दोनों बॉलर्स के पास कुछ ना कुछ विकेट्स होंगे और अपरजित फिर बैटिंग से भी कुछ कर जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट टीम अगर आप देखते हो सोनू यादव के साथ बाबा अपरजित को वाइस कैप्टन और फिर NRK के थोड़े ज़्यादा प्लेयर्स इस टीम में, ज़्यादा बॉलर्स मैंने रख लिए हैं। फर्स्ट बॉलिंग NRK की आती है तो वहाँ से फिर विकेट्स गिरने के चांसेस हैं।
और सोनू यादव भी फिर वहाँ से दो से तीन विकेट भी ले जा सकते हैं। नेक्स्ट टीम देखोगे सोनू यादव के साथ राहिल शाह को वाइस कैप्टन किया है। तो ये दोस्तों हमारे जीएल कॉम्बिनेशन हो गए। आई होप आपने स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा, टीम्स आप फिर ज्वाइन कर ही सकते हैं। बाकी अगर आपको पूरी टीम्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में, उस पर टैप करोगे तो सीधा आप टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे और बाकी टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। और अगर कोई भी गलती हो गई हो, कुछ गलत बोल दिया हो तो भाई माफ़ कर देना। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, बाकी चैनल पे आओ तो आप सब्सक्राइब करके जा सकते हो। Thank you and thank you so much.